नमस्कार दोस्तों, तो ईयू COURT का एक बहुत बड़ा डिसीजन आया है जिसकी वजह से स्टॉक में भारी भरकम गिरावट आई है। तो COURT का क्या डिसीजन है ये भी डिस्कस करेंगे इसी वीडियो के अंदर, और क्या रह सकता है ये भी बड़ी बात होगी। इसके बाद कितना नुकसान होने वाला है ये भी इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। स्टॉक कहां तक जा सकता है सब डिस्कशन इसी वीडियो पर। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, नीचे बेल आइकन वाला बटन है वो भी प्रेस कीजिएगा जरूर से जरूर, और वीडियो को लाइक कीजिएगा ज्यादा से ज्यादा। क्रैश देखिए, क्रैश हो सकता है स्टॉक। तो स्टॉक का नाम क्या है? स्टॉक का नाम है Tata Steel. Tata Steel आज साढ़ा साढ़े पांच परसेंट के करीब करीब नीचे गया है, करीबन अड़तालीस रुपए नीचे बंद हुआ है, आठ सौ छत्तीस रुपए के अराउंड। तो गिरावट इसमें लगातार जारी है, बारह सौ तेरह सौ के लेवल से अब ये ईज आउट होते होते आठ सौ छत्तीस पे पहुंच चुका है। तो क्या और भी गिर सकता है? देखिए हाँ, गिरावट थोड़ी और ज्यादा रह सकती है, मतलब साढ़े सात सौ के लेवल तक भी टच कर सकता है ये स्टॉक। बट क्या बिजनेस खराब हो गया इसका? नहीं, बिजनेस खराब नहीं हुआ है। एक फैसला अगर आपके अगेंस्ट आ जाता है, इसका मतलब ये नहीं होता कि सारा बिजनेस हो गया है खत्म। एक्चुअली में क्या है, ईयू COURT ने क्या रिजेक्ट किया, Tata Steel और एक और कंपनी है ईयू की, ईयू की मतलब यूरोपियन यूनियन की। यूरोपियन यूनियन में आप सारे देश मान लीजिए यूके, स्पेन वगैरह है। तो इन सब ने क्या कर रहा था, जो ईयू है एक मर्जर था Tata Steel का और एक वहां की कंपनी है थाइसन क्रप, इन दोनों को मर्जर करना था, तो उसके मर्जर को मना कर दिया गया था दो हज़ार अठारह उन्नीस में। तो उस मर्जर के अगेंस्ट के मर्जर को क्यों मना किया है, ईयू ने वीटो क्यों किया है, उसके अगेंस्ट ये COURT में गए थे। अब COURT ने भी कह दिया कि उन्होंने जो कहा था यूरोपियन यूनियन ने वो सही है और ये आपके अगेंस्ट ही जाता है। तो प्राइस हाइक्स के रिगार्डिंग उनके कंसर्न्स थे। आज के दिन का देखिए फैसला आया है COURT का कि ये मर्जर नहीं अलाउड हो सकता, तो इसलिए थोड़ा बहुत नुकसान हो सकता है यहाँ Tata Steel को। बट अगर लॉन्गर टर्म की बात करें तो Tata Steel को ऐसा कोई भयंकर नुकसान नहीं होने वाला। कंपटीशन थोड़ा बढ़ेगा वहां पे, वहां थोड़ी प्रॉफिटेबिलिटी कम होगी, बट हाँ मर्जर की खबर नहीं हो पाई पूरी, ये एक बैड न्यूज जरूर थी।